मुख्यमंत्री हेमन सोरेन से आज कई सिख्चक मुलाकात करने के लिए पहुँचे थे ये वे सिख्चक हैं जो घंटी अधारित सिख्चक हैं और घंटी के अधार पर ही पढ़ाते हैं कल्यान विभाग के द्वारा 2016 में इनकी नियुक्ति की गई थी मुख्यमंत्री से मुलाकात करके इनी से जानते हैं आप लोग मिले मुख्यमंत्री से टो नहीं मिले लेकिन उनके जो संक्राइब उनके उनके सामने रखा तो उन्होंने कहा कि दो दिन के अंदर जो समस्या है आपका वो भाग में भेज़ दिया जाएगा क्या समस्या है सर हम लोग 2016 से लगातार सेवा देते आ काल्यान भाग के स्कूल में और जब से हमारी निकति वहי है तब से हमारा घंटी अधारिश चिक्षक के रुप में होई है और हमनों का गणटी दो सो रुप्या ही मिलता है और हमनों को सब्ता सिर्फ पांच दिन ही मिलता है ख्लास के लिए और एक लास का 200 रुपया मतलब कि परड़ें हम लोग चार क्लास करना होता है और उसमें होता है कि हम लोग जैसे बीच में चुटी हो गई है तो उसकी उसका भी हमें पैसा नहीं मिलता है जिसकारण से हमारा जो मांदे होना चाह हैं और हम लोग का नियावावली 2015 के अनूसार बाहली 2016 में हुई थी आवासिये विद्ध्यालाय जर्खन-कल्यान विभाग में जिसमें हम लोग का प्रावधान था कि मतलब 200 रुपिया पर घंती एक दिन में चार किलास लिया जाएगा और एक सब्ता में पांच दिन ही कारिडिवस दिया जाता है हम लोग विगत 9 साल कोई 10 साल तक भी पहुंच चुके हैं इसमें अभी तक हम लोग को कोई परिवत्तन नहीं हुआ है उसी घंती आधारित में ही और हम लोग को जैसे कोई भी चुट्टी आवकास दुरगा पुजा का जैसे एक मेना का आवकास रहता है गिसमा आवकास रहता है 20 दिन का ये कोई भी आवकास में हम लोग को किसी तरह का कोई भुकतान नहीं होता है परते गंटी कितना मिलता है परते गंटी 200 रुपिया मि कि इसमें कोई नहीं है लेकिन अभी तक हम लोग को कोई मतलब पुर्षाहन नहीं मिला है जिस अधार पे थे उसी अधार पे हम लोग हैं अभी जो बात्चीत हुई क्या लगा कुछ होगा अश्रासम तो दिये हैं कि दो दिन में हम लोग विभाग में भेजेंगे और हम लोग लेटर दिये हैं उनको तो तो बोलें आप देखिए हम लोग आप लोग क्या चाहते हैं कि पैसा बढ़ जाए कि कम से कम मांदे कुछ फिक्स पेमेंट हो जाए क्योंकि जो सब्जक्त पढ़ाते हैं हम लोग सब्सक्राइब तो एक मतलब मजदूर का भी नियुंतम मुजदूरी में जैसे की ब्रिधी होता है तो हम लोग मतलब मन्रेगा मजदूरी से भी कम है यही काना है तो उसमें इतने सालों से एक ही मतलब उसमें तो कुछ तो ब्रिधी मतलब कि अभी अपरी हार यह है मतलब होना ही चाहिए हार किसी के साथ क्या चुट गया बोलिए अब बोलना चाह रहे हैं कि हम लोग जिस विभाग में अभी घंतिया धारित है इसी विभाग में हमीं लोग के जैसे बहुत साड़े तीचर पहले बाली हुआ था पहारिया में उनको 47,000 के आसपास अभी मांदे मिल रहा है और पहारिया विभाग में उनको 7,000 मांदे पहुँच चुका है लेकिन हम लोग को 10 साल में कोई भी कोई पडिवत्तन नहीं वहा है इसलिए हम लोग सरकार से मतलब निष्ठा पुरभग मांग रखते हैं कि हम लोग को एक निष्चित मांदे पहारिया या दिवाकालिन के तरज पे हम लोग को दिया जाए जिससे हम लोग आगे अपना जीवन पौसन को अच्छा से चला सके और ध्यान पुरभग तडिके से हम लोग पढ़ाई को और कर सके क्योंकि हम लोग जिस विपाग में पहार रहे हैं वे आदिवासी पिछरे बर के बच्चे परते हैं जिस समय हम लोग घुसे थे उस समय इस्टिती बहुत ही खराब था हम लोग ने सालों डर मेहनत करके हम लोग का पडिनाम रिजल्ट में दिखता है कल्यान विभाग में हम लोग का हर सब्जेक्ट में अगर एक्ति पसंद नहीं आता तो हम लोग को सोकोज भी आता है इसलिए ह हम लोग हर तरह से परियास करके परहा रहे हैं लेकिन हम लोग को अपना यह तमाम कल्यान विभाग के अंतरगत घंटी अतारित सिक्चक हैं जो आज मुख्यमंत्री एमन सुरेन का जनम दीन है इस दिन यहां पर पहुंचे थे भूके लेकर की बधाई भी देंगे मुलाकात न मिलता है वो मांदे कम से कम फिलाहाल बढ़े और उसके बाद आगे सरकार इस पर और विचार करें शुक्रिया बायोम मेडिकल प्रपरेशन का एक मात्र संस्थान जहां है इसी दिनी जहां है यहां है।